लाल कृष्ण अन्वार्णी तो मान गए गांधी नेगर से चुनाव लड़ेंगे लेकिन वो भुपाल से भी चुनाव लड़ना चाहते थे और भुपाल की सीट एक बाद फिर विवाद में आ गई है क्योंकि वहां से जो सांसाथ है बीजेपी के कैलाश उशी उनका है कि आपको लड़ना है क्या चुनाव आगे हमें नहीं मालूम उसने क्या जवाब दिया लेकिन ठीक अगर लड़ना है तो आप एक करोड़ रुपय लेकिया आपको लड़वा देंगे उसके बाद थोड़ी सी बाची दो दिए फिर वह बाद फिर कहते हैं कि आपको लेकिन एक करोड़ रुपय की मांग जरूर हो रही है और चुनाव लड़ने की टिकट दिलाने की मांग जरूर बात कर रहे हैं और फोन पर बात करते हुए जैसा कि बिजे ने भी बताया है कि हो जाएगा आपको अगर चुनाव लड़ना है तो कुन कुछ कहता है तो फिर कहता है कि आपको लड़ना था अपको लड़ना देंगे तो ठीक हाब एक करोड़ रुपय लेकर आजाए आपकोह देंगे और बाद में आखरी कि कह 했की ऑचको बह को APP कि tähän लड़ा दे क्या तो आजाओ एक करोड रुपया लेकर आपको लड़ा देंगे तो यह कह रहे हैं और इसको कैलाश चोशी की सफाई भी सामने आ गई है क्या उन्होंने काइस पर सुनिया कि वो किसके किते चलते हों फैसला पार्टी कहात में पार्टी फैसला करेंगे किसको देना है दो हो चार हो चाहिए दस हो भी मैं तो के दिया था मेरे पर नहीं रिखना हूँ कि है पार्टी आप से अग्रत इप आप पार्टी ने में जवाब दुआ आपको पार्टी ओतरा आप मैं जवाब दूं आप पार्टी होगा था तो कोई मतलब नहीं फिर इसका फ्रोटी उसकों सचा और आप आप किसी को आफर नहीं कर रहा था और आफिर करता मैं तो यहां 40 साल से बैठा हूं करता अपना कर लेता हमारी पार्टी में चलता थोड़ी है बिल्कुल नहीं है कौंगे इसके कह रहा है कि वह सीटें बिक रही है जिस तरीके से लग रहा है जिस तरीके से आपको दिखाया जारा हुसमा जारा की हां तो सीटें भिक रही है तो बोले तो सही जिसको सीट दी हमने वह बोले कि हां मैंने दो करोड़ में खरी दी के करोड़ खरी तब तो सचाई है इनके बोलने से सच हो जाए क्या बात